नमस्कार, Crico देख रहे हैं आप, मैं हूं raunak और नमस्ते, मैं बउआ बोल रहा हूँ। कल नमो स्टेडियम में तोड़ा गुजरात ने मुंबई का दिल, हार गया सारा का भाई और जीत गई वो टीम जिसमें है शुभमन गिल। सारा का सारा इंडिया जानता है कि जब टी ट्वेंटी में 200 प्लस का टारगेट चेस करना होता है तो सेकंड इनिंग बैटिंग करने वाला अत्यधिक जोरदार धमाकेदार प्रेशर में होता है। बस उसी प्रेशर में कल बज गई मुंबई की सीटी। वैसे इसी पर हमने अपने nopo चैनल पर एक वीडियो काटा है, जाकर उसको जरूर देखना। लेकिन फिलहाल आज कौन जीतेगा, कोलकाता या बेंगलुरु? ये एक बड़ा गहरा सवाल है। चलिए इसकी गहराई में उतरते हैं और आपको ले चलते हैं बेंगलुरु और कोलकाता के बीच हुए उन पांच मुकाबलों की तरफ जहां गेंद और बल्ले के बीच ऐसे ऐसे मुकाबले देखने को मिले जिसने देखने वालों का गले से गला सुखा दिया। वैसे दिया से याद आया, डेली हम आपको दे रहे हैं दस हजार रुपए जीतने का मौका। कैसे? KiWE ऐप पर, एक ऐसा ऐप जहां पर नॉलेज भी है और पैसा भी। फ्री में इस पर क्विज खेलो हर मैच के बाद रात को साढ़े ग्यारह बजे लाइव आकर और जीतो दस हजार रुपए। जी हाँ, अगर आपने अब तक KiWE ऐप डाउनलोड नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया, उस पर क्लिक करके इस ऐप को फटाफट डाउनलोड करो। फिलहाल वापस आते हैं और बात करते हैं कोलकाता वर्सेस बेंगलुरु की। लीग क्रिकेट की दीवानगी आज इतनी है कि दुनिया का हर लीग इसके आगे बौना लगता है। हर गुजरते साल के साथ इंडियन लीग बड़ा होता जा रहा है। इसी बात पर भारत के पूर्व कप्तान सुनील गावस्कर मानते हैं कि इंडियन टी ट्वेंटी लीग इतना फेमस और बड़ा कभी नहीं होता अगर बेंगलुरु और कोलकाता के बीच वो पहला मैच नहीं हुआ होता तो।
क्या बात है सर, क्या बात है सर।
वो मैच कौन सा मैच, आगे इस पे बात करेंगे। लेकिन फिलहाल बेंगलुरु और कोलकाता के बीच अब तक टोटल इकतीस मुकाबले हो चुके हैं, जहां वो हम उन पांच मैचों की बात करने वाले हैं जिसमें रोमांच ने लगाया ऐसा तड़का कि देखने वालों का अंग अंग फड़का। शुरू करते हैं लेटेस्ट मुकाबले से। इस सीजन बेंगलुरु और कोलकाता की टीमें आज दूसरी बार भिड़ेंगी। क्या होगा वो तो मैच के बाद पता चलेगा, लेकिन बेंगलुरु के सामने आती कोलकाता का रंग रूप सब बदल जाता है, जैसा कि इस सीजन में इन दोनों के बीच हुए पहले मैच में हुआ। एक टाइम पर पहले बैटिंग करते हुए कोलकाता नवासी पे पांच विकेट खोकर कठिनाई में थी, मगर रिंकू और शार्दुल ने बेंगलुरु को फ्लोर पर गिरा गिरा के धोया है। दोनों ने छठे विकेट के लिए पैंतालीस गेंदों में एक सौ तीन रन ठोके और बेंगलुरु के सामने दो सौ चार रनों का टारगेट रख दिया। दो सौ चार का टारगेट इससे पहले कि बेंगलुरु चेस करने के मूड में आती, कोलकाता के स्पिनर्स की तिगड़ी ने बेंगलुरु की पूरी बैटिंग लाइनअप को ध्वस्त किया। दो सौ चार के जवाब में बेंगलुरु वन टू थ्री गो हो गई, यानी एक सौ तेईस पर ऑल आउट। इक्यासी रनों से बेंगलुरु की यह हार इस सीजन की सबसे बड़ी हार है और इस हार का बदला बेंगलुरु आज लेने को बेताब है। साल दो हज़ार इक्कीस में तो भैया कोलकाता ने बेंगलुरु की बैटिंग लाइनअप का नाश कर दिया। उन्नीस में बानवे पर बेंगलुरु को चक्रवर्ती और रसल ने तीन तीन विकेट लेकर मसल कर रख दिया। जवाब में वेंकटेश अय्यर के इकतालीस और उन दिनों कोलकाता के लिए खेलते हुए गिल ने अड़तालीस रन बनाए, जिनके दम पर कोलकाता ने दस ओवर में एक विकेट के नुकसान पर चौरानवे बनाए। ये विकेटों के मामले में अभी तक कोलकाता की सबसे बड़ी जीत है और बेंगलुरु भी कोलकाता के खिलाफ बड़े अंतर से मैचेस जीत चुकी है। कौन से थे वो मैच? बेंगलुरु और कोलकाता के बीच राइवलरी साल दो हज़ार सोलह तक परवान चढ़ चुकी थी। दोनों ही टीम एक दूसरे के खिलाफ जीत के लिए अपना ए गेम लेकर मैदान में उतरती थी, लेकिन उस दिन सिर्फ एक टीम की चली क्योंकि दूसरी टीम की नौ विकेट से जली। ईडन गार्डन्स में खेले गए उस मैच में बेंगलुरु को चेस करने थे एक सौ तिरासी और उस शाम क्रिकेट जगत के तीन दिग्गज universe boss Chris Gayle, king Kohli और तीन सौ साठ डिग्री एबी डिविलियर्स भैया ने कोलकाता के रसगुल्लों का सारा रस पी लिया। गेल ने उनचास बनाए, Kohli और एबी ने पचहत्तर और उनसठ रन नॉट आउट बनाए और बेंगलुरु ने मैच नौ विकेट से अपनी झोली में डाल लिया। दो हज़ार सोलह में जो कोलकाता के साथ हुआ, एक तरह से वो दो हज़ार ग्यारह का ही रिपीट मुकाबला था। जी हाँ, दो हज़ार ग्यारह में भी बेंगलुरु ने कोलकाता को कोलकाता में ही नौ विकेट से पीटा था। उस मैच में भी रनों की बारिश हुई, लेकिन बेंगलुरु की साइड से वो बारिश ज्यादा तेज हुई। कोलकाता ने पहले बैटिंग करते हुए कैलिस, गंभीर और यूसुफ पठान के 40, 48 और 46 रनों के दम पर 171 बनाए। जवाब में बेंगलुरु के लिए तिलक रत्ने दिलशान ने 38 और विराट Kohli ने 30 रन बनाए, मगर मैदान मार गए क्रिस्टोफर हेनरी गेल। पचपन में 102 बनाकर गेल ने सिटी ऑफ जॉय को गमों के सागर में डुबो दिया और बेंगलुरु मैच नौ विकेट से जीत गया। आगे बढ़ते हैं, 2008 की बात करते हैं। ये था वो मैच जिसकी चर्चा हमने वीडियो की शुरुआत में की थी, जिसकी चर्चा हाल ही में सुनील गावस्कर ने भी की, और यही वो मैच है जिसकी चर्चा तब तक होगी जब तक ये इंडियन टी ट्वेंटी लीग खेला जाएगा, क्योंकि सही मायनों में आज Indian T twenty league cricket इतना बड़ा लीग क्रिकेट नहीं होता अगर उस रात कोलकाता के लिए ब्रैंडन मैकलम का बल्ला न बोला होता हल्ला। इंडियन लीग क्रिकेट के पहले मैच में मैकलम ने मात्र तिहत्तर गेंदों में एक सौ अट्ठावन रन जड़ दिए। देखने वालों ने ऐसी बल्लेबाजी कभी सपने में भी नहीं देखी। बेंगलुरु के बॉलर्स की तो जैसे आत्मा तक का खात्मा हो गया। कोलकाता ने चिन्नास्वामी के मैदान पर इंडियन लीग के पहले मैच में दो सौ बाईस रन जड़े और जवाब में बेंगलुरु की टीम 82 पर ऑल आउट। कोलकाता ने दर्ज की बेंगलुरु पर 140 रनों की सबसे बड़ी जीत। क्या आप जानते हैं उन दिनों बेंगलुरु के कप्तान थे राहुल द्रविड़ और कोलकाता के कप्तान थे दादा। ये वो दौर था जब लीग क्रिकेट में आइकॉनिक प्लेयर्स का चलन था। किसी दिन आइकॉनिक प्लेयर्स पर भी आपको एक मस्त वीडियो बनाकर दिखाएंगे। फिलहाल यहां से जाएंगे, आपसे रात को साढ़े ग्यारह बजे मिलेंगे KiWE ऐप पर, एक ऐसा ऐप जहां पर फ्री में क्विज खेलकर नॉलेज और पैसा दोनों पा सकते हो। लेकिन उसके लिए आपको जाना होगा डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया, उस पर क्लिक करके KiWE ऐप को डाउनलोड करना है और रात को साढ़े ग्यारह बजे कोलकाता और बेंगलुरु मुकाबले के बाद हम लोग इसी ऐप पर आएंगे और आसान से सवाल आपसे पूछेंगे, जवाब देकर आप हजारों रुपए जीत सकते हो। तो मिलते हैं शाम को, चैनल सब्सक्राइब करके जाना। जय हिंद।